This is the story of the old clock shop, chapter 4. इस story में क्या हम जानेंगे? आईए, पढ़ते हैं. It's Christmas Eve, ये Christmas का evening है. And closing time for shops और दुकानों के बंद करने का समय है. Ray's old clock shop is still open. लेकिन जो Ray है, उनका पुराना clock का shop, दुकान अभी भी खुला है. Two shoppers call at the late hour. दो shoppers जो हैं, वे बिलकुल अंतिम समय में उनके दुकान में आते हैं, जबकि बंद होने का समय है दुकान. Christmas Eve had arrived. Christmas evening आपोंचा, Eve आपोंचा था. At last minute, अंतिम समय में, स्वापोंच वर गुएंग होम, दुकान दार लोग घर जा रहे थे. एथिक वाइट सीट अप सुनो, ले ओवर, साल्ट लेक सीटी, USA. USA, जो कि सॉल्ट लेक सीटी है, और वहाँ पर सॉल्ट लेक सीटी में कैसा था मौसम, तो बर्फ की चादर फैली हुई थी. Yet the lights were still burning in the old clock, और old clock shop में अभी भी चु लाइट था, वो जल रहे थे. It's old, deep honor. इसका honor कैसा था मालिक? उस दुकान का old बुढ़े थे, वे व्रिद थे, deep मतलब बहरे थे, सुनाई नहीं पड़ती थी, worked on a clock. और वो एक काम कर रहे थे, एक clock पर. He had sold that day, जिसे उसी दिन बेचा गया था. दिखें, ये figure है. अब हम लोग चलते हैं, next page पर. Having finished his work, अपना काम समाप्त करके, Ray stood up and was on his way to the back room. Ray जो थे, वो खड़े हुए, और वो बैक पीछे वाले room की ओर चलें, वे ने cold rush of air from the front door, hit the back of his neck. और पी front door से, जो हवा का तेज, ठंडी हवा का तेज जो था, उनके गर्दन के पीछे में आ रहा था, हीट कर रहा था. He turned to meet a last minute shopper, अंतिम समय का वो जो shopper था, वे उनकी और मुड़े, but his old wise eyes told him that this was not a shopper, लेकिन उनकी वरिद आंके उनने बताया, वे बहुत बुद्धिमान थे, ठीक है, उनने मालूम हुआ कि ये, जो shopper है ये, ठीक नहीं था, ये कोई shopper नहीं था, खरिदने को नहीं आया था He was two men, वे लुग दो वैक्ति थे, one in his twenties, एक बीश वर्स का लगभग था, and the other closer to fifty, और दुसरा पचार्स वर्स का लगभग था The younger man remained at the door, और जो छोटा उला था, वो दर्वाजी पर ही था The older man approached the counter with no sign of friendliness in his eyes, और वो जो older man था, वो उसकी आखो में friendliness मतलब कोई मैत्री का भाव अच्छा भाव नहीं था वो counter के पास approach पहुंचा, Ray was able to hide his growing fear as he slowly pushed a notepad and a pencil across the counter Ray जो थे उन्होंने अपने बढ़ते वे fear, डर को चुपा लिया और एक notepad और pencil counter की और उन्होंने बढ़ाया क्योंकि वो deep थे, है न, उन्हें सुनाई नहीं देता था, तो वो लिख कर अपना लिख कर ग्रहक से मांगते थे कि क्या demand है He smiled at the unfriendly face, वो मुस्कुराया, unfriendly face था उसका, कोई दोस्ती पुर नहीं, है न They pointed to his ears, और फिर वो unfriendly face की ओर देख के, मुस्कुराया, और फिर उन्होंने अपने point किया, इसारा किया अपने कान की ओर And shook his head from side to side, अपने सिर को side to side उन्होंने हिलाया, मतलब की नाम हिलाया, कि वो सुन नहीं सकते, कान से A quick look of surprise, change the man's face, उस वैक्ति का जो आश्यर बरा दृष्टी था, वो change हो गया As he studied the notepad, जब उसने notepad को रेखा, then turned and said something to his friend और वो mood कर गया अपने दोस्त से, उसने कुछ कहा Ray used the chance to look closely at the man, और अब Ray को chance मिला, आश्यर मिला, उन्होंने नजदीक से उस वैक्ति को देखा Paying attention to the shape of a gun, और उस एक gun की ओर उनका ध्यान गया And a restless hand in the man's right coat pocket उस वैक्ति के right side के pocket में एक gun जो था, restless hand उसकी ओर उस वैक्ति का हाथ restless था, हाँ gun की ओर जा रहा था Anger boiled within him, तो ये देखके Ray के अंदर गुष्चा आ गया But it was kept down by an inner voice, that's it लेकिन उनके अंदर से एक inner voice, अंदर से आवाज आई, भी स्टील की सांत रहो He wrote on the notepad, उन्होंने notepad पे लिखा May I help you, क्या मैं आपकी साहता कर सकता हूँ, Ray ने लिखा For the first time, the older man looked actually at Ray and smiled First time, उस older वैक्ति ने Ray की ओर देखा और मुष्कूराया A cruel mocking smile, बहुत ही पूरता पूरवक जैसे वैंग कर रहा हो है उस पे हैसी ओराता हुआ They both understood why he was there वे दोनों जाम रहे थे कि वे दोनों क्यों हुआ थे Why his friend remained at the door उनका दोस्त क्यों दरवाजी पर ही कड़ा था They looked like man who were down on their luck और वे लोग ऐसे दिख रहे थे जो कि अपने luck उनका down था मतलब उनका कोई बुरा समय चल रहा था And were now ready to try something और वो कुछ करने का प्रयास में थे मतलब लूट पार्ट करने के लिए They would later be sorry about और जिसके लिए उन्हें बाद में दुख भी होता तो आज हम लोग इतना ही रखते हैं अगर यह आपको पसंद आया तो आगी का पार्ट हम लोग फिर सिर्फ पढ़ेंगे और जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट वीडियो का मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी और नेक्स्ट वाले में भी मैं फर्स्ट पार्ट कर लिंक दे दूँगी Have a nice day आप कमेंट करेंगे कैसा लगा तो मैं पार्ट टू भी बना कि आपको तुरत ही दे दूँगी ओके, थैंक यू, have a nice day इसका question answer भी मैं दे दूँगी, description में लिंक दे दूँगी